बिस्मिल्ला इलोरह्मान इलरहीम और अस्सलाम अलेखम वेलकम टू आल यू फ्यू इन मैठमेटिकल ट्रीट्मेंट student entry test की हवा चल रही है आजकल यानि मैं बात कर रहा हूं entry test की और aptitude test का season जो है वो चल रहा है क्योंकि different universities में student ने admissions लेने हैं और वो anti-test और aptitude test की तरफ move कर रहे हैं तो उन students के लिए मैं लाया हूँ mathematics के short tricks यानि different universities में admission के लिए mathematics का जो portion है वो बहुत ही important है mathematics के अंदर बाज़ दफा questions की length बजाहिर बड़ी नज़र आ रही होती है लेकिन उसके लिए time होता है सिर्फ और सिर्फ एक minute या चन्द seconds जो है उनको एक question के लिए मिलते हैं इसलिए mathematics के short tricks सीखना इंतिहाई ज़रूरी है मैं आप लोगों के लिए playlist बना रहा हूँ जिसके अंदर कुछ videos upload हो चुकी है आप मेरे channel में जाके प्ले लिस्ट में जाके mathematics के short tricks वाली videos को देख सकते हैं और घर बैठे ही आप लोग इससे फाइदा उठा सकते हैं specially ECAT के students और NUST के students यानि मैं NET NUST के जो test हैं specially उनकी बात कर रहा हूँ के उन test के लिए मेरी videos जाए students के लिए बहुत जादा helpful होंगी तो चलते हैं अपने topic की तरफ student आज का मेरे topic है determinant short tricks यानि एक बड़े determinant को किस तरह हम within few seconds जो हो solve कर सकते हैं जैसा मिसाल के तौर पर मैंने आपके सामने एक determinant लिखे है जो 3 x 3 के matrix का एक determinant दिया गया है क्या ये possible है कि इस determinant के इन 4 options में से कोई option within few seconds जो हो calculate कर लिया जाए बिल्कुल possible है कैसे possible होगा सिर्फ और सिर्फ इस छोटी सी वीडियो को last तक देखने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि इस तरह के किसी भी determinant का answer within few seconds निकाल लेंगे उसके लिए मैं एक statement लिखिया है उपर जो के आपके interest के लिए है 1 और 0 1 और 0 के बारे में कुछ बताने लगा हूँ 1 और 0 are the super hero ये 1 और 0 बहुत ही hero number है क्योंकि ये हमारी calculation को बहुत ही असान बनाने वाले है अब मैं आपको बताऊंगा कि इस तरह का कोई भी determinant अगर आपको mcq type question में दे दिया जाए तो उसका answer आप किस तरह निकाल सकते हैं जरा गौर से देखिए student जब भी इस तरह की कोई situation आजाए आपके पास आपने क्या करना है कि अपने इस determinant के अंदर जो आपको variables दिये गए यानि ABC दिये हूँ है आप सबसे पहले उसको क्या कर ले A is equal to B is equal to C is equal to 1 मैंने क्या किया कि मैंने इन सारे ABC को क्या नाम दे दिया क्या लेट कर लिया 1 कर लिया कभी 1 लेट करूँगा कभी 0 लेट करूँगा 1 कहां लेट करना है 0 कहां लेट करना है ये भी आपको वीडियो के last में ही पता लग जाएगा मैंने जैसे ही इसको ABC को 1 लेट किया अब देखे मेरा जो determinant है वो क्या बन चुका है डिटर्मिनेट जब ये 1 बनेगा 1 1 1 3 बन जाएगा 3 minus 1 minus 1 minus 1 3 minus 1 minus 1 minus 1 और ये क्या बन चुका है 3 आपके सामने एक 3 क्रॉस 3 का डिटर्मिनेट सामने आ जाएगा जो के within few seconds solvable है आप जल्दी से इस डिटर्मिनेट को expand कर दें expansion के बाद एक answer क्योंके determinant एक constant number है expansion के बाद आपके पास एक answer आने वाल है तो मैं इसको expand करने लगा हूँ 16 16 इसका answer बने है अब इस answer को लेके मैं options में से select कर सकता हूँ कि इन में से कौन सा option जो है मेरे इस determinant का answer हो सकता है जरा गोर कीजिएगा जो value आपने ABC को जो value 1 assign की थी वो अगर मैं options पे assign करूँ मुझे यहाँ कोई calculation नहीं करनी पड़ेगी answer फोरण आपके सामने आजएगा देखें अगर मैं 1, 2 और 3 1, 2 और 1, 1, 1 अगर मैं इन तीनों को 1, 1, 1 value दे दू तो यह बनता है 3, 3 की power 3 जो है वो 27 होता है जो के 16 नहीं होता इसका मतलब यह option नहीं बनता दूसरा option था 0 0 भी इसके जवाब नहीं बनता क्योंकि answer वो जो इसके बराबर होगा जो इसको suit करेगा वो ही हमारा answer होगा उसके बाद 2 इन 2, 1 प्लस 1 यह भी 2 बनता है, यह भी 2 बनता है, यह भी 2 बनता है 2 को आप जानते हैं कि अगर आप 2 को 4 ताइम्स multiply करें, it will be 16 और last है none of these तो चुँके इसका answer 16 बनता है और हमारे इस 16 से match करता है फॉरण से आप कह सकते हैं option number C is correct तो student इस तरह आप ने देखा कि मैंने इस तरह के determinant को within few seconds, यानि मैंने उसको value assign की 111 और उसके बाद मैंने determinant का answer निकाले, यह सिर्फ इस वज़ा से कर सका हूँ कि determinant का answer एक scalar number होता है और scalar number नहीं हमें बता दिया, तो इस तरह हम shortcut से determinant को solve कर सकते हैं चलते हैं अपने दूसरे सवाल की तरफ जी student, next question मैंने आपके सामने लिख है फिर एक 3 cross 3 का determinant आया और बताना है हमने कि यह determinant इन मैंसे किस के बराबर है अब यहाँ important बात जो मैं आपको बताने लगा हूँ वो यह है कि पिछले सवाल में मैंने ABC को 1 value इसलिए दी क्योंकि अगर मैं वहाँ सबको 0 value देता तो पूरा का पूरा determinant 0 हो जाता लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर मैं X को 0 पुट कर दूँ X is equal to 0 पुट कर दूँ तो यह determinant जो है वो सारा का सारा 0 नहीं होगा यहाँ 0 पुट करने से यह क्या बन जाएगा 1, 2, 4 उसके बाद बनता है 3, 5, 8 7, 10, 14 और इस तरहां आपका यह determinant इसमें convert हो जाएगा यह सारा काम आपने rough में करना है क्योंकि आपके पास सिर्फ और सिर्फ चन्द सेकेंड्स हैं अब इस determinant को यह 3 x 3 का determinant आपके सामने आया और 3 x 3 के determinant को 1st year या 11th class के student या 12th class के student solve करना अच्छी तरह जानते हैं और बहुत ही fastly इसको solve कर सकते हैं by expansion जब इसको आप expansion से solve करते हैं तो इसका answer बनता है minus 2 चेक कर लीजिएगा इसका answer क्या बनता है minus 2 अब आपने ये करना है कि जो value आपने x is equal to 0 यहां assign किया वो ही value आप options में भी assign कर दें और option वो ही suit करेगा जो आपके इस answer के बराबर होगा अब देखें अगर मैं x is equal to 0 a option में put करूं तो answer बनता है 2 अगर मैं यहां put करूं फिर भी answer बनता है 2 और c answer वैसे ही 2 है और d option जो है वो minus 2 है और वो मेरे answer से क्या हो रहा है match हो रहा है अगर मैं यहां value put ना भी करता मैं direct भी बता सकता था कि इसका option क्या है minus 2 लेकिन आपको समझाने के लिए कि यह answer यह substitution आपने यहां भी करनी है आप direct हर दफा निकालने की कोशिश करें तो minus 2 is the correct option यानि option number D is correct तो student में उमीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी इस तरह के मजीद short tricks के लिए मेरे चैनल mathematical treatment को subscribe करें और अपने दोस्तों से share करें और घर बैटे इस तरह के math short tricks सिखें तो अभी आपके सामने स्क्रीन पे एक assignment आएगी उस assignment को घर बैटके solve कीजिए और मुझे comment box में बताईए के उसका answer क्या बनता है तो अगली एक interesting वीडियो तक के लिए मुझे इजादत दें अल्ला हाफिज और मुझे मुझे एक टूर बनता है